आज हमारा टॉपिक है एक्जिला, आर्मपिट, सबसे पहले आर्मपिट या एक्जिला होता किया है, यह एक पिरामिडल स्पेस होती है, पिलो द गलीनो हिम्रोल जोइंट, यानि कि शोल्डर जोइंट के नीचे, यहां पे और यह आर्म और थोरक्स के जंक्शन पे होती है, जब हम आर्म को एपडक्ट करते हैं इस तना से, तो यह एक पिरामिडल स्पेस फ्लैटन हो जाती है, अब इसकी बाउंडरी देखते हैं, क्योंकि एक पिरामिडल स्पेस है, तो इसमें एक एपेक्स होगा, यह उपर को पॉइंटेड अपवर्ड और इसकी बिल्कुल ऑप इसकी बाउंडरी कनाल, सर्वाइकल वर्ड जोता है, सर्वाइकल से है, यानि कि नेक और एक्जिलरी एक्जिला के लिए, तो यह एक पैसेज है, बिफीन नेक एंड एक्जिला, अब इसके रिलेशन देखें, तो यहां पर हमारे पास एपेक्स है, और इसके एंटीर लिया क्लाविकल, इसके एंटीर लिया है, और पुस्टीर लिया यहां पर सुपीडियर बॉर्डर ऑफ देखें, इस एपेक्स से हमारे पास क्या होता है, नेक के अंदर जो भी स्ट्रॉक्चिर है, एक्जिलरी आर्ट्री, एक्जिलरी वेन, लिम्फैटिक, स्प्रिकियर प्लैक अचिएशुबयर इस हे एक्जिलरी हेर्स और सबस्याइस क्लैन्ज, क्यूंकि यह कनकेव है तो यहां पर डिप्रेशन बना देती है, और आर्मपित के अंदर और शिप्रेशन को बोलता है, भीर दो है अग्जिलरी फॉस्टीर वॉस्ट अब इसके अंधियर वॉल दिख् यह pectorealis minor है तो anterior relation इसके है pect major, clavipectoral fascia और pectorealis minor posterior wall देखें जो posterior wall होती है वो coastal surface of the scapula है यह gleno-humidal joint है इसके नीचे होगा तो इसमें हम muscles देखते हैं तो सबसे पहरे sub scapularis, tereus major और latissimus dors हैं यह सारे हमारे पास posterior wall का relation है अब medial wall देखते हैं, medial wall पर क्या होता है, medial wall बनी होती है, upper four ribs होती है उसके दर्मियान में जो muscles होती है, ribs के उनको कहते हैं intercostal muscles inter-means in beach में और coastal ribs को कहते हैं, तो intercostal muscles होती है और साथ में seratis anterior की upper digitations यहां पर लगी होई, यह बनाती है medial wall lateral wall देखिए, तो lateral wall जो होती है, inter-tubercular silcus है, यहां पर humerus का उससे और यह correct को breaking eccialis है, और biceps break है, इन तीन से मिलके lateral fall बनी होती है अब contents देखते हैं, contents है, axillary artery और उससे सारी की सारी branches है, यह axilla के अदर नेक से इदर पास होगी, फिर axillary vein होती है, और उसके सारी tributaries है, axillary lymph node होती है, यह five groups होते है, axilla के अदर lymph node के, फिर axillary fat और tissue होता है, यहां पर loose aureolar tissue होता है, सारा, brachial plexus है, yellow see nerves है, सारी और फिर दो nerves और होती है, long thoracic nerve और inter-coastral brachial nerves axillary sheet क्या होती है, हमारे पास जो neck है, neck के अदर होती है, एक pre vertebral fascia होता है, अभी उसको detail में पढ़ने ही जरू होती है, बस नाम याद कर लें कि pre vertebral layer of the fascia होती है, जब फेशिया उसने सारी की सारी nerves को or vessels को surround कि होता है, जब axillary artery apex के अदर enter होती है, तो यह अपने साथ pre vertebral fascia की एक extension को ले जाती है, axilla के अंदर, और जब axilla के अंदर यह sheet हाती है, तो इसको हम लोग बोलते है, axillary sheet है, axillary sheet surrounding arteries, veins, nerves and lymphatics, अब देखते है clinicals, axilla के, जो axillary artery, axilla के अंदर वो उसकी lateral wall में हम palpate कर सकते हैं, somewhat inferiorly, फिर है aneurysm of the axillary artery, जो players होते हैं, athletes होते हैं हमारे पास, वो लो बहुत strenuous exercise करते हैं, और उनकी बड़ी strong movement होती है, arm की, जिसकी विजासे उनकी axillary artery में aneurysm हो जाता है, वो dilate कर जाती है, जब वो dilate कर जाती है, तो वो brachial plexus के trunk के उपर pressure करती है, और जहां पे brachial plexus ने supply करना होता है, तो वहां पे anesthesia हो जाता है, loss of sensation हो जाती है, अब axillary vein, जो axillary vein होती ही mainly exposed होती है, axillary vein जो है na outer side पे पढ़ी होती है, और यह axillary artery को इसनी छुपा रख होता है अपने अदर, तो जब कभी step wound होता है, यह surgical wound लगता है, तो axillary vein पे लगता है, क्योंकि यह outer side पे होती है, अब यहां पे axilla के अदर बहुत सारे axillary hairs होते हैं, sabacious cleanse होते जिसकी वजाए से infection का chance यहां पे बढ़ जाते है, और अगर वहां पे abscess बन जाए किसी भी दर हां को, तो abscess को drain करते हैं, anterior posterior folds भी near the medial wall, क्योंकि lateral wall के साइड पे हमारे पास artery है, axillary artery, और nerves है हमारे पास prickly ear flexes की, और सब कुछ वहां पे है, तो medial wall के पास कोई भी special structure नहीं हो इनके हमारे पास बहुत important काम है, जो axillary lymph nodes है कि हमारे पूरे के पूरे अपर लिंप का lymphatic drainage करते होते हैं, यह anterior chest wall का drainage करते हैं, breast का drainage करते होते हैं, तो अगर कोई भी malignancy हो जाती है, कोई cancer हो जाता है, तो उसमें यह वाले lymph nodes enlarge कर जाते हैं, और इससे हम लोग कहते हैं कि जब यह लिंप नोड इनलार्ज हो जाते हैं, और हम इने palpate करते हैं, तो फिर हमें पता चलता है कि कोई malignancy बाटी के नहीं है, और वो diagnosis ही लिए हो जाती है,